प्रग्रति करता किसान प्रग्रति शील बंता किसान कुर्शी प्रधान प्रदेश की शान बंता प्रग्रति शील किसान हर्याना आज उन राज्यों में से एक है जहां का किसान आज देश ही नहीं बल्कि दुनिया में अपनी पहचान बना चुका है यहां के किसान पारंपरिक खेती छोड़ प्रकरतिक खेती को ना सिर्फ अपना रहे हैं बल्कि अपनी आये को दोगना करने का काम कर रहे हैं साथ ही करोडों किसानों के लिए उधारन भी बन रहे हैं इनी में से एक हैं कैथल के गाउं सिकंदर खेड़ी की प्रगति शिल के साथ राजुष कुमार। राजुष ना सिर्फ और्गनिक खेती कर रहे हैं बल्कि मदुमक खिपालन बिना रासाइनिक खाद का उप्योग कर गये हूं और अन्य फसलों का उत्पादन कर रहे हैं राजुष खुद तो कमा ही रहे हैं साथ ही नोने किसानों का एक ग्रूप बनाकर अपने साथ जोड़ रिखा है और उन्हें भी ट्रेंड दे कर बुदा है दे रहे हैं इसे पहले हमारा एक ग्रूप ता तो उस ग्रूप को हमने कवेडियां से ब्यूंग करदिया जो मेरे पास सब्यूंत करन के लिखंब मेरह को कंषे इन तक देए गई हैं तो सारी चीजे देए अब नाबाड ने हमारे को ब्लैरो केमपर गाड़ी देए अब यह अपनी डिलूरी खुद अपनी गाड़ी से करो हम किराए की गाड़ी नहीं लेते जो हमारे मुख्यमंत्री जी है मनोलार जी तो उन्हें बहुत किसानों के लिए बहुत ज्यादा प्रोतसान दराशियां भी नोकरी हैं और प्रोतसान दे रही हैं अच्छी ट्रेनिंगा भी दिलवा रही हैं तो उससे हमारे को अच्छे अच्छे प्रसान मिल रही है इतने मेले हो चुके हैं किसी दूसरी स्टेट में नहीं हुए जो हमारे हरियाना स्टेट में हो चुके हैं इतने बड़े-बड़े मेले होते हैं आये साल ही इनाम मिलते हैं किसानों को तो ये मनौल लाल जीयों का तरीके से करते हैं जो कि खाने में तो स्वादेश्टा होती ही हैं बलकि आम जनके स्वास्त के लिए भी लाब धायक है राजिश उन किसानों के लिए अधारन बन चुके हैं जो कभी खेती को घाटे का स्वादा पताया करते थे मैं बारामासी सब्जी सारी लगाता हूं कि मोसम के असाफ से लिए अभी आज मोसम इस सब्जी का घजर का तो उसके लाद दूसरी लगा दिए वह नहीं उसमें तो अगर लगाएंगे तो कैमिकल जादा डालने पड़ेंगे कैमिकल हम डालने सकते क्योंकि हमारे पेस्टी करता हूं जो होटलों में चलती हैं और होटलों वाले गाड़ी यहां लेने के लिए आती हैं सब्जियां सभी और उसके इलावा हमारे 15-20 किसान किसान हैं जो एपियों के इंदर हैं सो सोटौ डेट सो बॉक्स ले रखे हैं सभी ने रीज इपाल बंधराना आया है दो मेरे पास ड्र लेड़ सो बॉक्स हैं तो काफी सरे किसान है जो सहथ का भी अच्छा काम कर रहे हैं और हमारा सहथ लखनौ से। साइन्टिस्टों ने बेज़ जाया थीन देस्टों में और सबसे TOEP QUALITY में आया खने देस्ट करोगने का silah कर बढ़ी है लो किसानों को आधुनिक जानकारी मिलती हैं और जो किसान मिलें लगते हैं उनमें जरूर भाद लेना चाहिए मुझे कितने ही किसान मेलों में सम्मानित किया गया और अवार्ड के साथ ही सम्मान दाशी है एक बार तो मुझे काड़ी भी सरकार की तरफ से नाम में मिली मैं अपने घर में गाय माता को रखता हूँ जिसके लिए सरकार 21,000 रुपे देती है और घरवालों को गाय का घी और दूद पीने को मिलता है साथ साथ इसके गोवर और मूत्र से खेतों में स्प्रे करने के लिए औरगेनिक की नाशक भी तैयार किया जाता है सरकार के दुवारा जो 2016 के अंदर मेरे को नैसलन आवार्ड मिलया था तो लिए पूरे हरियाने का क्योंकि इसकी सवा करोड़ रुपई थी अभी प्रोना टैम भी इसकी आस्य प्चासी लाक की ट्रान ओर थी मैंले पचासी लाक से कम तो ट्रान ओर होतीनी है हमारी क्योंकि साइद का और इन चीजों का काम अच्छा कर रहे हैं गुड़ सक्र का भी काम कर रहे हैं करना किसान दूसरा लगाता है तो हम गुड़ सक्र बनवा के सेल करते हैं उस चीज़ को मैं तो अपने आपको मेले अपने किसानों को भी बागया साली मानता हूं कि जो हरियाने का डीजी पीची आईडी का है वो तीन साल से तीन साल से सरसो का तेल और गुड़ सक्कर मेरे से लेके जाते हैं आपका अच्छे बड़े लोगों में भी समान जा रहा है जी हां बहुत उसमें जा रहा है क्योंकि सबी चीजें यूज करते हैं जो अपने कैथल की डीशी मैडम है वो भी हमारे से गुड़ों लेके जाती है प्रिगति शील्प किसान बना हर्याना की पहचा राजिश का कहना है कि हमारी सबजियों को सीधे दिल्ली से बड़े होटल वाले मौल वाले हमारे खेतों से ले जाते हैं और मन्चाहा दाम हमें मिलता है किसानों को सरकार की MSP के भरों से खेती नहीं करनी चाहिए अपनी फसल को ऐसा पैदा करो कि लोग आपकी खीमत पर आपकी फसल के दाम दें प्रधान मंतरी का सपना था कि किसानों के आयत दोग ना करेंगे परन्तु वो सपना पूरा होगा जब किसान अपने खेतों में सरकार की योजनाओं का लाब लेकर तकनीक के साथ खेती करेगा उनका कहना है कि मेरे गेहूं आज 8000 रुपे प्रतिक इंटल बिकती है और वो भी मेरे खेतों से लोग खुद लेकर जाते हैं इसके वो किंग पहले ही हो जाती है मेरी खुद की ट्रणोवर मैं ले तीन एक कड़ से मेरी कम से कम 14-15 रुपे की बच्चत है तो यह सोचो कि मैं ले उनको कहीं जाने की जरूरत नहीं है वही काम मिल रहा है सबजी कर रहे हैं वह अच्छी तो यह जो आपने गुरूब बढा रखा उसकी ट्रणोवर सवादेट करोड के आसपास है पर साल की जी सरकार से कहना चाहूंगा कि कि मैं देखो कहते हैं ना भई आमजणी दूगनी आमजणी तो किसान के अपर हैं अगर उसमें फसल में खर्चा करेंगे अब मेरी मैं जरूरती हैं मेरे में मंडी में दो जाए गया जो पाची किल्ये पह रख रख है केमिकल आटीरव और उन्हƏं मेरे आठजारुपे की की बुकिंग हो चुकिया जी राज्यूश का कहना एक जब से मोधी सर्काराए है उन्होंने किसानों के लिए कर्यानकारी योजणाये चलाए है जो किसान इन योजनाओं को समझ कर रही है उनकी अज़ों की आए लिए टब से मेरी आए कई गुना पड़ गई है इसके लिए मैं सरकार का और क्रिश्व ज्यानकेंदर के विए ग्यानिकों का भी धन्यवाद करता हूं मैं मौदी ज्यों का मनोर लाल ज्यों का धन्यवाद करता कि कि आमिनी डुक थूब बढ़ श्रकार का बहुत धन्यवाद करता कि करीश्व ज्यान क biscयंदर के निवह करता हूं साइन्टिश्टों के दवारा घ्ना मिला तो मोधी ज्योंने कहा तो घ्न दे वो तब कि तो हम सभी डिपार्टमेंटों का धन्यवाद करते हैं कि कि इतना घ्यान मिला और आज हमारी आम निए कहां से कहां है हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं हमारे को मेरे थोड़ा प्राइब सब्सक्राइब उसके और सब्सक्राइब कि बॉक्स दए तो मदू मकी का काम थो जमीन की जिरूर्ट की स्वीधा की जुरूर्ट के पर मेरे को अनुट ले सब Immediate लिए है काम करेगा तो गोर्मिंट भी बढ़िया सवयोग दे रहे हैं जैसे हमारा क्रीशिव ग्यान के अंदर है हमारे कैथल के अंदर इतने कि इंदर के दोबारा ही यह वहां ग्यान मीलेगा तब ही तो ले पाएंगे और ग्यान तो ट्रेंणिंग है इतनी बड़ी अधिते राजूश के घर के अंदर दीवार पर खूब सारे सम्मान पत्र देखने को मिलते हैं अब राजूश किसान के साथ साथ ब्यापारी भी हो गये हैं वो और्गनिक सरसोग से तेल निकाल कर खुज बेशते हैं और शेहत को अच्छे से प्रोसेस करके पैकिंग करके अच्छी कीमत पर बेशते हैं ठेके पर जमील लेकर गन्ने की खेती करते हैं और अपना और्गनिक गुण भी तैयार करवाते हैं राजिश ने बताया कि उनके और्गनिक पधार्थ अच्छे नामचीन घरानों में जाते हैं इसके रावा बड़े-बड़े मौल में उनके हाथ से बनाएगे पधार्थ मिल जाते हैं इसके लिए पूरे परिवार का सयोग भी मिलता है राजिश प्रद्यश के वो प्रज़ती फिल किसान हैं जिन्नों ने अपनी मेहनत के दम पर अपनी अलग पहचान बनाई है करोणों किसानों के लिए आज राजिश मिसाल बच चुके हैं करोणों रुपे खुद भी कमा रहे हैं और साथ ही बहुत से किसानों का जीवान सुधार कर उन्हें भी इस लायक बना रहे हैं कि वो अपने आये को दोगना कर रहे हैं और बाकी किसानों को भी ट्रेनिंग दे रहे हैं